जिंदगी एक जंग है। ऐसे बहुत से लोग हैं जो यह जंग हार जाते हैं या फिर संघर्षों से उबर कर समझौता कर लेते हैं, परंतु लगातार प्रयासरत रहकर जो यह जंग जीत लेते हैं औरों के लिए मिसाल बन जाते हैं। इस वीडियो में मैं एक ऐसे ही शख्स के बारे में बताने जा रही हूँ। नमस्कार साथियों, मैं Priya Singh. इस वक्त आप देखना शुरू कर चुके हैं Aryavart NEWS NETWORK। तो पहले तो आपको Paul Alexander की एक छोटी सी कहानी बताते हैं, फिर इसके बाद आपको अलेक्जेंडर के करामात बताएंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, इमेजिन करिएगा कि आपको एक कमरे में कुछ घंटों के लिए या कुछ दिनों के लिए बंद कर दिया जाए तो आपको घुटन महसूस होने लगेगा। संभव है कि आपका धैर्य जवाब दे दे, सोचने लगेंगे कि इस जीवन से बेहतर तो मर जाना ही ठीक है, परंतु यह एक व्यक्ति के जीवन का हिस्सा है। एक ऐसा इंसान इस दुनिया में पिछले 60 साल से एक लोहे के मशीन में बंद है और वो अपना जीवन जी रहा है। Paul Alexander नामक इस शख्स ने न सिर्फ डिग्री हासिल की बल्कि वकालत के लिए प्रैक्टिस भी की तथा पुस्तक भी लिख डाली। 1946 में अमेरिकी मूल लेखक और वल-, वकील अलेक्जेंडर पॉल के बचपन के दिन 1922 में जब वह 6 साल के थे तब उन्हें पोलियो हो गया था। The guardian की रिपोर्ट के मुताबिक वह जुलाई की एक शाम डलास टेक्सास में अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए गया था। उसकी गर्दन में चोट लगी, उसका सिर फट गया। वे घर आए। उस रात वह घर सोया था। अगले ही दिन उसे डॉक्टर ने के पास ले जाया गया। पॉल के शरीर में दर्द बढ़ता ही जा रहा था। फैमिली डॉक्टर ने उसे अस्पताल ले जाने की सलाह दी। उन्होंने बताया कि पॉल को पोलियो अटैक आया था। अगले कुछ दिनों में उसकी हालत बिगड़ने लगी। अब वह न चल पाता था न ठीक से खा पाता था। अस्पताल के डॉक्टर ने पाया कि उनके फेफड़े में कंजेशन होने लगा था। उन्हें सांस लेने में भी दिक्कत हो रही थी। उनका लकवाग्रस्त शरीर नहीं हिल पा रहा था। डॉक्टर ने आपातकालीन ट्रेकियोटॉमी करके उनके फेफड़े को साफ किया। 3 दिन बाद जब पॉल ने अपनी आंख खोली तो उन्होंने खुद को लोहे के मशीन में पाया। यह लोहे की मशीन फेफड़े थे। लकवे के मरीज ही इसकी मदद से सांस ले पाते थे। यह मशीन मरीज के फेफड़ों में ऑक्सीजन भरने का काम करती थी। यह उस समय का एक सफल आविष्कार था। इसमें रोगियों को लगभग 20 वर्ष तक रहना पड़ता था जब तक वह पूर्ण रूप से वयस्क नहीं हो जाता। पॉल के 20 साल होने के बाद भी उसकी मर-, अ, बीमारी में सुधार नहीं हुआ। वह अपनी गर्दन के निचले हिस्से को बिल्कुल हिला नहीं पा रहा था। वे आज भी उसी मशीन में बंद हैं। उनके इस जीवित रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। जिस तरह से पॉल ने खुद को सांस लेना सिखाया, उसकी जीवन शक्ति और उसके दृढ़ संकल्प दिखाया। इस स्थिति में विश्वविद्यालय में प्रवेश, कानून की डिग्री और अभ्यास, उन्होंने अपनी कहानी खुद लिखी और three minutes for a dog नामक पुस्तक प्रकाशित की। उन्होंने कीबोर्ड पर अपनी कहानी लिखने के लिए अपने दोस्त और नर्स नॉर्मन ब्राउन की मदद ली। प्लास्टिक की छड़ी और कलम से लिखने के लिए उन्हें आठ साल से अधिक समय लगा, लेकिन उन्होंने अपनी कहानी पूरी की। वाकई Paul Alexander के लिए यह एक मिसाल है। कैसा लगा आपको यह वीडियो? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर साझा करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.